Hey everyone, welcome back to my YouTube channel PathShala. आज जो पोएम हम करने जा रहे हैं उसका नाम है To His Coy Mistress, जिसे Andrew Marvell ने लिखा था और इसे पब्लिश 1681 में कराया गया था। Andrew Marvell का लाइफ पीरियड 1621 से 1678 का था। वो एक इंग्लिश पोइट और पॉलिटिकल लीडर थे। प्रेजेंट टाइम में मार्वल को one of the best metaphysical poets में कंसिडर किया जाता है। उनके नोटेबल वर्क्स थे द रिहर्सल ट्रांसप्रोस्ड जो 1672 से 73 के बीच पब्लिश हुई, To His Coy Mistress जो 1681 में पब्लिश हुई, and Horatian Ode upon Cromwell's Return from Ireland जो 1650 में पब्लिश हुई थी। To His Coy Mistress poem 46 lines में है। यह पोएम लव के टाइम के साथ कन्वेंशनल कन्फ्लिक्ट की थीम को विटी और आयरनिक मैनर में एक्सप्रेस करती है। पोएम ओपन होती है और पोएट अपनी मिस्ट्रेस को एड्रेस करते हुए कह रहा है कि अगर उसके पास पूरी दुनिया का टाइम होता, मतलब उसके पास काफ़ी टाइम होता, तो वो उसकी बॉडी के हर पार्ट को प्रेज करने के लिए हंड्रेड ईयर्स स्पेंड करता और तब उसकी मिस्ट्रेस भी उसके लव मेकिंग के अटेम्प्ट्स को रिफ्यूज़ करने में हंड्रेड ईयर्स लगा सकती थी। लेकिन पोइट अपनी मिस्ट्रेस को जेंटली रिमाइंड कराता है कि उनके पास लिमिटेड टाइम है और पोइट अर्ज करता है कि वो उसके लव को एक्सेप्ट कर ले और उसके एम्ब्रेस में सरेंडर हो जाए, इससे पहले एज के साथ उसकी ब्यूटी फेड हो जाए और वो दोनों इन एंड मर जाए। To His Coy Mistress poem carpe diem genre में लिखी गई है। कार्पे डियम एक लेटिन फ्रेज है जिसका मतलब है सीज द डे। मीनिंग इस टाइप के वर्क्स रीडर्स को इंस्पायर करते हैं कि वो अपने प्रेजेंट को एंजॉय करें and to live as well as possible. Andrew Marvell को यह थीम, यह जोनरा काफ़ी पसंद था, इसलिए उन्होंने इस पर अपनी काफ़ी पोएम्स को बेस्ड किया है। इस पोएम में एंड्रयू अपनी मिस्ट्रेस को कह रहे हैं कि लव मेकिंग के लिए राइट मोमेंट का वेट करना वेस्टेज ऑफ टाइम है और उन्हें ओल्ड होने से पहले अपनी लाइफ को इंजॉय करना चाहिए। पोएम का मेन आइडिया फ्यूचर की चिंता ना कर प्रेजेंट के मोमेंट को इंजॉय करना है। तो चलिए अब हम अपनी पोएम को देखते हैं। पोएम स्टार्ट होती है और पोएट पोएम की फर्स्ट लाइन में ही कहता है had we but world and time. वो स्टार से उनके पास जो कम समय है उसे शो कर रहा है और उसको लेकर कंप्लेन कर रहा है। पोइट कहता है कि अगर उनके पास पूरी दुनिया का समय होता तो वो अपनी बिलव्ड के ओनर में काफ़ी चीज़ें करता और उस टाइम उसकी बिलव्ड की कोयनेस से उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। वो दोनों एक साथ बैठते और अपना दिन कैसे स्पेंड करना है इसके बारे में सोचते। वो अपनी बिलव्ड को कहता है कि तुम गंगा रिवर के किनारे घूमना और उसके किनारों पर रूबीज ढूंढना और मैं इंग्लैंड में हम्बर नदी के किनारे वॉक करूंगा और अपनी पोएम्स लिखूंगा।
पोएट आगे कहता है कि मैं तुम्हें समय के स्टार्ट से प्यार करता, इवन बिब्लिकल फ्लड से भी पहले से। बिब्लिकल फ्लड को नोआकियन फ्लड भी कहते हैं। यह बाइबल की बुक ऑफ जेनेसिस की एक स्टोरी है जिसमें गॉड ग्लोबल फ्लड भेजते हैं अर्थ को पूरी तरह डिस्ट्रॉय करने के लिए। तो इस इवेंट के रेफरेंस से पोइट कह रहा है कि तब हमारे पास काफ़ी समय होता और तब तुम अपनी कोयनेस और तब वो उसके लव मेकिंग के अटेम्प्ट्स को रिजेक्ट कर सकती थी और अपने रिलेशन को कंज्यूमेट मतलब रिलेशन में सेक्सुअल एक्सेप्टेंस के लिए तब वो एपोकैलिप्स तक का टाइम ले सकती थी। नेक्स्ट पॉइंट अपने लव को वेजिटेबल लव के मेटाफर से शो करता है। हाँ, वेजिटेबल लव का मतलब है कि पोइट कह रहा है कि उसका लव वेजिटेबल की तरह है जो स्लोली ग्रो कर रहा है और एक दिन वो लार्जेस्ट एम्पायर से भी बड़ा हो जाएगा। आगे पोइट कह रहा है कि अगर हमारे पास पूरी दुनिया का समय होता तो मैं तुम्हारी बॉडी के हर पार्ट को प्रेज करने के लिए हंड्रेड ऑफ ईयर्स लगाता। पोइट कहता है कि वो अपनी बिलव्ड की आईज को प्रेज करने के लिए हंड्रेड ईयर्स लगाता और उसके फोरहेड को देखता रहता और टू हंड्रेड ईयर्स वो अपनी बिलव्ड की ईच ब्रेस्ट को प्रेज करने में लगाता और बाकी पूरी बॉडी को प्रेज करने के लिए वो थर्टी थाउजेंड ईयर्स डेडिकेट कर देता। पोइट कह रहा है कि वो अपनी बिलव्ड की बॉडी के हर पार्ट को प्रेज करने के लिए एक एक ह्यूमन एरा लगा देता और फाइनल एज में तुम्हारा हार्ट खुद को रिवील कर देता। मतलब बिलव्ड का जो हार्ट है, पोइट की जो मिस्ट्रेस है उसका जो हार्ट है उसके अंदर जो पोइट के लिए प्यार है वो उसको रिवील कर देता। अब पोइट अपने बिलव्ड को डायरेक्टली एड्रेस करते हुए कह रहा है कि तुम इस टाइप की डेडिकेशन डिजर्व करती हो और वो भी इन रिटर्न कंप्लीट लव की होप कर रहा है। पोइट आगे कहता है कि लेकिन वो टाइम से ऑलवेज अवेयर रहता है, उसे पता है कि टाइम जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाता है। यहाँ वो अपनी बिलव्ड को डायरेक्टली एड्रेस करते हुए कह रहा है कि हमारे लिए फ्यूचर काफ़ी वास्ट होगा और एक अनएंडिंग डेजर्ट की तरह होगा, क्योंकि फ्यूचर में उसकी बिलव्ड की ब्यूटी डल हो जाएगी और इन दी एंड जब वो दोनों मर जाएंगे तो ग्रेव में उनके लव सॉन्ग को कोई नहीं सुनेगा और वॉर्म्स जो वहाँ प्रेजेंट होंगे वो तुमसे तुम्हारी विर्जिनिटी को छीन लेंगे जिसको तुम अपनी पूरी लाइफ प्रोटेक्ट कर रही हो, और ऐसे तुम्हारा ओनर डस्ट में टर्न हो जाएगा और पोएट की लव मेकिंग की डिजायर्स एशिस में टर्न हो जाएगी।
ग्रेव में भी एक क्वाइट और प्राइवेट प्लेस हो, लेकिन वहाँ कोई लव मेकिंग नहीं करता है। इन दी एंड पोइट कह रहा है कि जैसे कि अब उनके पास इतना टाइम नहीं है, तो अब जब उसकी बिलव्ड यंग है और ब्यूटीफुल है तो उन्हें इस टाइम को वेस्ट नहीं करना चाहिए और उन्हें अपनी इस यंग एज में लाइफ के पैशन और प्लेजर्स को फील करना चाहिए और जब भी उन्हें समय मिले दे शुड मेक लव। उन्हें टाइम को लव सिक बर्ड्स की तरह डिवोर करना चाहिए, यूज करना चाहिए, नहीं तो यह समय भी ख़त्म हो जाएगा। पोइट कह रहा है कि उन्हें अपनी स्ट्रेंथ और स्वीटनेस को एक साथ कर उसे टाइम के अगेंस्ट यूज़ करना चाहिए। लास्टली वो एडमिट कर रहा है कि वो किसी भी तरह टाइम को डिफीट नहीं कर सकते, लेकिन अभी अपनी लाइफ को एंजॉय करके वो इसे यूटिलाइज कर सकते हैं और इस तरह टाइम उनसे उनकी लाइफ का पैशन और प्लेजर नहीं छीन पाएगा। और इसी के साथ हमारी पोएम ख़त्म होती है। तो चलिए पोएम की थीम देख लेते हैं। पोएम की थीम है love and death. To his coy mistress एक लव पोएम है जो ब्यूटी, यूथ और सेक्सुअल प्लेजर्स को सेलिब्रेट करती है। हावेवर पोएम का स्पीकर ह्यूमन बीइंग्स की मोर्टेलिटी से फ्राइटेंड है, क्योंकि वो एक लग्जरियस स्लो लव इमेजिन करता है जिसे फाइनल स्टेज मतलब डेथ तक पहुंचने में थाउजेंड ईयर्स लगे, लेकिन उसे पता है कि ये इम्पॉसिबल है। डेथ को डिले या डिफीटेड नहीं किया जा सकता है, लेकिन डेथ और टाइम के रेस्पॉन्स में हम कर सकते हैं कि डेथ के आने से पहले हम लाइफ और उसके प्लेजर्स को जितना पॉसिबल हो सके इंजॉय करें। पोएट पोएम में अपनी बिलव्ड से अर्ज करता है कि वो लाइफ के प्लेजर्स को एंजॉय करने में वेट ना करे और बिना किसी रेस्ट्रेन, रुकावट के लव मेकिंग के प्लेजर्स को एंजॉय करें। यह पोएम दो तरह के लव के बीच कंट्रास्ट प्रेजेंट करती है। रिच लव जो तभी पॉसिबल है जब हम इमोर्टल हो, और सेकंड रश्ड पैनिक्ड लव जिसे मोर्टल बीइंग्स एंजॉय करने के लिए फोर्स्ड है। मेनली पोएट कहता है कि हमारे पास लिमिटेड टाइम है और इसे हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। और इसी के साथ हमारी पोएम खत्म हो जाती है। So thank you guys, that's it for today. Don't forget to like, share and comment on the video and subscribe my channel.